chattisgarh मुख्यमंत्री के चेहरे से पर्दा हटने के बाद अब मंत्रिमंडल के गठन का बेसब्री से इंतजार किया जा रहा है। तेरह दिसंबर को राजधानी के साइंस कॉलेज मैदान में दोपहर दो बजे शपथ ग्रहण समारोह है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुख्य अतिथि होंगे। शपथ ग्रहण समारोह में पचास हजार लोगों के बैठने की व्यवस्था की जा रही है। सुरक्षा व्यवस्था के लिए लगभग एक हजार पुलिस जवान तैनात किए गए हैं। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और लोरमी विधायक अरुण साव ने कहा कि भाजपा को वोट प्रतिशत और सीटों के हिसाब से ऐतिहासिक जीत मिली है। कल का शपथ ग्रहण समारोह भी ऐतिहासिक होने वाला है।
भारतीय जनता पार्टी को ऐतिहासिक जीत मिली है। वोट प्रतिशत के हिसाब से, सीटों के हिसाब से ऐतिहासिक जीत मिली है और कल का शपथ समारोह भी ऐतिहासिक होने वाला है। रायपुर के साइंस कॉलेज मैदान में दो बजे शपथ ग्रहण समारोह आयोजित है। समाज के अलग अलग वर्ग के सभी लोगों को इस शपथ समारोह में आमंत्रित किया गया है। देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी, हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जगत प्रकाश नड्डा जी, देश के गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी, अनेक राज्यों के मुख्यमंत्री, केंद्रीय मंत्री, समाज के विभिन्न वर्ग के जो प्रतिष्ठित लोग हैं, सभी शपथ समारोह के साक्षी होने वाले हैं। जैसे जीत ऐतिहासिक हुई है, वैसे ही शपथ समारोह भी ऐतिहासिक होने वाला है।